Hello students, welcome to Ielts ka Gyan. I am Harsh, your IELTS tutor. तो आज हम करने वाले हैं क्यू कार्ड, तो चलिए शुरू करते हैं।
A creative person whose work you admire, कि क्रिएटिव इंसान के बारे में बताओ जिसका जो लाइक काम है जो आपको बहुत ज़्यादा ना मतलब जिसको आप admire करते हो, यानी कि अप्रिशिएट करते हो, जिसको आप मतलब थपथपाई देते हो कि यार तूने बहुत अच्छा काम किया। क्रिएटिव इंसान के बारे में आज आपको बताना है। इस क्यू कार्ड को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको तीन ऐसे ब्रह्मास्त्र दूंगा जो मैंने खुद ने यूज़ किए, मेरे काफ़ी स्टूडेंट ने यूज़ किए और हमारे 7.5 प्लस जो हाईएस्ट बैंड स्कोर आया है। तो ये कैसे अचीव हुआ? इन तीन बातों को ध्यान में रखा माइंड के अंदर कि ये तीन चीज़ों को अगर आप फॉलो करोगे ना तो क्यू कार्ड में कभी आप अटकोगे नहीं। आपको पता होगा कि आप बोल क्या रहे हो और एग्जामिनर को चाहिए क्या, वो क्या आपके अंदर ऐसा नोटिस करेगा कि जिससे आपको अच्छे बैंड स्कोर देगा। तो वो तीन चीज़ें होती हैं। तो पहला क्या होता है? पहला होता है इंट्रो, मीन्स आपको अच्छी स्टार्टिंग करनी है अच्छे ईडियम्स के साथ, अच्छे कनेक्टर्स के साथ, जिससे कि एग्जामिनर को लगे हम्म you are very different from the individual who are giving the same IELTS examination की बहुत सारे बच्चे एग्जाम दे रहे हैं उस दिन उसको, उस दिन उसको बहुत सारे बच्चे आएंगे जो स्पीकिंग देंगे, बट आप डिफरेंट दिखेंगे because आपने स्टार्टिंग बहुत अच्छी की। और वो कहते हैं ना, first impression is the last impression. Second होता है स्टोरी, कि आपसे जैसे आज जो क्यू कार्ड पूछा गया तो उससे रिलेटेड आपको स्टोरी बोलनी है, जिससे कि आपके वो जो दो मिनट होंगे ना वो ईजिली पास हो जाएंगे और आप अटकेंगे नहीं। तो स्टोरी जो होती है वो इसलिए जो है मेन रोल निभाती है, जो बीच का हमारा जो मसाला होता है, जिसको मैं मसाला बोलता हूँ देसी भाषा में, क्योंकि इसी से ही क्या होगा कि वो एग्जामिनर जैसे आज आपसे जो भी क्यू कार्ड पूछा उससे रिलेटेड अगर आप बोलेंगे स्टोरी तो वो रिलेट कर पाएगा। थर्ड होता है कि आउटरो। आउटरो मीन्स कि आपको अच्छे इडियम्स के साथ अच्छे वेरिएशंस दिखाने हैं, अच्छे कनेक्टर्स यूज़ करनी है, अच्छी वोकैब दिखानी है, फ्लुएंसी देखेगा ओवरऑल आपकी फ्लुएंसी कैसे है। तो इन तीन चीज़ों के बेस पे आपको बैंड दिए जाते हैं और इन तीन चीज़ों को आपको ध्यान रखना है जब भी आप क्यू कार्ड बोलें। तो चलिए आज का जो क्यू कार्ड है वो हम स्टार्ट करते हैं। Childhood to this present time, कि बचपन से लेके आज तक I have had several opportunities to meet a plethora of wonderful people, कि मेरे को बहुत सारी अपॉर्चुनिटी मिली है बहुत सारे अच्छे अच्छे लोगों से मिलने के लिए। Although some of them whom I met were fair weather by nature, कि मैं कई लोगों से ऐसा मिला हूँ तो वो क्या है, फेयर वेदर बाय नेचर है। तो फेयर वेदर का मतलब होता है कि मौसमी दोस्त, मीन्स कि वो आपके अच्छे टाइम में तो आपके साथ है, मीन्स कि मान लो कुछ आपकी अचीवमेंट हुई तो आपके साथ पार्टी कर रहा है, घूम रहा है, फिर रहा है, लेकिन जब आप प्रॉब्लम में होते हैं तो वो आपको छोड़ देता है, यानी कि वो आप उस उस पर निर्भर नहीं कर सकते। जब भी आपको डिफ़िकल्टी आती है तो आप उसकी हेल्प नहीं ले सकते। तो ऐसे फ्रेंड्स को हम बोलते हैं fair weather by nature.
But the majority of them whom I met were well mannered and sober लेकिन ज़्यादातर लोग जिनसे मैं मिला हूँ वो वेल मैनर्ड हैं और क्या हैं? सोबर हैं। Here I would like to narrate about a creative person whose work I admire कि मैं आपको बताने वाला हूँ एक क्रिएटिव पर्सन के बारे में जिसका जो काम है मैं खुद admire करता हूँ, यानी जिसको मैं सराहता हूँ, जिसको मैं अप्रिशिएट करता हूँ। That is none another than Harsh Kumar, जो कि कोई नहीं बल्कि हर्ष कुमार है। तो हमने इंट्रो की स्टार्टिंग कर दी है, अब हम चलते हैं स्टोरी पे और ending. I vividly remember that I met with this person when I was in my tenth standard कि मुझे अच्छे से याद है कि मैं इस इंसान से मिला था जब मैं दसवीं कक्षा में था। At the time he was in my classroom कि उस टाइम पे ये मेरी क्लासरूम में था। He was very sharp minded, ये बहुत ज़्यादा शार्प माइंडेड था। From that time we both are best friends till now. उस वक्त से लेकर हम जो है ना अभी तक जो है ना बेस्ट फ्रेंड हैं। Ever since I have in touch in with this person, if I talk about his personality traits, कि इस कि तब से लेके मैं इससे ना टच में रहता हूँ। अगर मैं उसके पर्सनैलिटी के बारे में बताऊँ या उसके जो गुण हैं वो बताऊँ, ट्रेट्स का मतलब होता है गुण, तो he is laden with abundant of knowledge, कि उसके पास है ना बहुत सारी नॉलेज है किसकी, of music, art, science and fashion, यानी कि उसको म्यूज़िक की भी नॉलेज है, आर्ट की भी है, साइंस की भी और फैशन की भी है। He was all rounder, वो ऑल राउंडर है। He is not only an eager beaver but also an owner of high thinking, कि वो ईगर बीवर ही नहीं बल्कि वो ना एक ओनर है किसका, हाई थिंकिंग है, यानी बड़ी। तो आप ये सोच रहे होंगे कि यार ये जो ईगर बीवर है इसका मतलब क्या होता है। देखिए ईगर बीवर का मतलब होता है जो बहुत ज़्यादा हार्डवर्क करता है, जो बहुत ज़्यादा कड़ी मेहनत करता है और उत्सुक जो होता है ना इंसान होता है, तो उसको हम बोलते हैं मतलब ईगर बीवर। तो ये बहुत अच्छा ईडियम है जो हमने इसमें यूज़ किया है, जिससे कि जो एक अच्छा इंप्रेशन पड़ता है एग्जामिनर पे एंड जिससे आप एक वेरिएशन दिखा पाते हो। By watching his skills I could not resist myself to become a die hard fan of this person, कि जब मैंने उसकी स्किल्स देखी तो मैं खुद को रोक नहीं पाया उसका डाई हार्ड फैन बनने के लिए। अब मैं बताना चाहूँगा कि ये थी आपकी स्टोरी। अगर आप इसमें कुछ और ऐड ऑन करना चाहते हो तो बिल्कुल प्लीज़ इसमें ऐड ऑन कीजिए, ताकि अगर आपको लगता है कि आपका दो मिनट पूरा नहीं हो पा रहा है तो आप अपनी मर्ज़ी से भी इसमें कुछ ऐड ऑन कर सकते हैं। जो आप, आप अपना लाइक मैं चाहता हूँ कि आप भी जो है ना अपना माइंड यूज़ करें और अपना जो है ना आसपास जो भी आपका दोस्त है, ठीक है, उससे रिलेट करके कुछ इसमें आप अपने सेंटेंसेस डालिए जिससे कि और भी अच्छी ये स्टोरी बन पाए। मैं तो यही चाहता हूँ। बाकी मैंने आपको एक प्रॉपर एक स्टोरी बता दी कि आपको स्टार्टिंग कैसे करनी है, स्टोरी कैसे बनानी है। अब मैं चलता हूँ लास्ट क्वेश्चन पे, जो आपका एक क्वेश्चन आता है एंडिंग जिसको हम कहते हैं कि like what you feel about this. So जब भी क्वेश्चन आता है ना what I feel about and all the thing, तो आप बोल सकते हैं apparently I have nothing to speak ill about this, कि अगर मैं साफ तौर पे कहूँ तो मुझे कुछ भी बुरा नहीं कहना है किस उसकी पर्सनैलिटी के बारे में, about this personality, because had I not met with him I would not have have I would not have had this much experience and knowledge, कि अगर मैं उससे नहीं मिला होता तो मुझे इतना अच्छा एक्सपीरियंस नहीं होता और इतनी अच्छी नॉलेज भी नहीं होती। तो मैं अगर मुझसे नहीं मिला होता तो ऐसे हो जाता। हम बोलते हैं ना कि अगर मैं वहाँ नहीं गया होता तो मुझे पता नहीं चलता। तो ये जो इस, इन सेंटेंसेस को यूज़ करने के लिए हम हैड का यूज़ करते हैं। I can even say this person is for me like killing two birds with one stone कि मैं ये कह सकता हूँ कि ये जो इंसान है वो मेरे लिए एक तीर से दो निशाने के लिए जैसा है because killing two birds with one stone एक बहुत अच्छी ईडियम है जो हमने भी यूज़ की है। And I not only get inspiration from him but also feel delighted कि मैं उससे सिर्फ इंस्पिरेशन नहीं लेता बट आनंदित भी होता हूँ। तो ये था आपका आज का क्यू कार्ड। I hope आपको जो आज का जो हमारा क्यू कार्ड है वो समझ आया है।
Ielts ka Gyan चैनल अगर आप रोज देखते हैं it means आपको हमारा जो Ielts का स्टडी कंटेंट है वो पसंद आ रहा है और इस चैनल का जो पर्पस है वो यही है कि आप कम समय में Ielts के अंदर हाई बैंड स्कोर टच कर पाएं। तो इसका जो वन स्टॉप सॉल्यूशन है वो हमने आपके लिए निकाला है, वो है Ielts ka Gyan स्टोर, जहाँ पे आपको मिलेगा Ielts का बेस्ट स्टडी मटेरियल, वो भी पॉकेट फ्रेंडली प्राइसेस में। तो देर किस बात की, आज ही विजिट करिए और जिसका जो लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और अगर आप ऑनलाइन क्लासेस लेना चाहते हैं तो उसकी जो कॉन्टैक्ट डिटेल्स हैं वो भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। अगर आपको आज का जो वीडियो है वो पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना और सब्सक्राइब कर देना। Thank you so much for watching. This is me Harsh from Ielts ka Gyan, signing off.